हेलो दोस्तों, वेलकम और इस वीडियो में बहुपत की एक्सरसाइज 2.5 में सॉल्व करूँगा और आज के बास से मैं एक क्वेशन करके अप्लोड नहीं करूँगा मैं एक साथ पूरी एक्सरसाइज सॉल्व करके और फिर उससे पूरी एक्सरसाइज को अप्लोड करूँगा तो अगर आपको कोई particular question चाहिए है तो आप क्या कर सकते हैं description box में सारे question number के सामने मैंने time लिखा हुआ है तो आप वहाँ पे time पे click करके उस question पे पहुँच सकते हैं ओके तो शुरू करते हैं और पहला question है ये उप्यूप्त सर्वसामिकाओं को प्रियोग करके निमने लिखी गुणन फल ज्यांत हीजिए तो question number one और इसके कई सारे part है तो पहला part है x plus 4 x plus 10 हमने इसका गुणा करना है तो देखो इसका हम multiply करेंगे आप जानते हैं क्या होता है x square प्लस ये x plus a x plus b के सर्वसामिकाओं यहां पे लग रही है तो ये x square plus a plus b into x plus a b तो ये हो जाएगा x square plus 14 x plus 40 अब देखो यहां पे आपने ये सर्वसामिकाओं यहां पे आपने ये लिखा है तो आपको mention करना है कि कौन सी सर्वसामिकाओं आपने इस्तिमाल की है ठीक है ना तो यहां पे आप mention कर सकते हैं कि चुकि x plus a into x plus b होता है x square plus a plus b x plus a b तो जो भी आप identity इस्तिमाल कर रहे हैं वो आपको लिखना है तो ये आपका answer आ गया है अब second part है x plus 8 x minus 10 तो ये है x square plus a b देखो ये ही identity लग रही है तो x square plus यहां पे लिखते है a plus b a है plus b तो ये minus 10 आ जाएगा x plus a b minus 10 क्योंकि negative है तो bracket में लगेगा और ये हो जाएगा x square minus 2x ठीक है ना 8 minus 10 is minus 2 ये और ये हो जाएगा 80 और ये इसका answer आ गया है ठीक है ना और यहां पे आपको फिर वही लिखना है कि ये इसमें identity लग रही है question number 3 I mean इसका third part जो है solve करते है 3x plus 4 3x minus 5 देखो again same हमारे पास ये identity है इसे ही इस्तमाल करना है तो x plus a x plus b यही है ठीक है ना x square यानि 3x का square plus a plus b यानि 4 minus 5 5 into x तो x तो 3x है plus a b यानि 4 into minus 5 तो ये आजाएगा solve करके 9x square minus 3x ठीक है 4 में से 5 गया minus 1 और minus 20 आजाएगा ये answer आगिया है समझ आगिया fourth करते हैं ये है y square plus 3 upon 2 y square minus 3 upon 2 ठीक है अब हमने इसे solve करना है तो कैसे करेंगे देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों एक बार e plus में है और सेम एक बार minus में है तो यहाँ पे a plus b into a minus b होता है a square minus b square ठीक है ना और यहाँ पर identity कौन से लगी x square minus y square होता है x plus y into x minus y ठीक है ना तो x plus y into x minus y होता है x square minus y square अब यह जब simplify होके आ जाएगा 2 दुने 4 minus 3 किया 9 2 दुने 4 ठीक है ना i hope आपको दिख रहा होगा यह सब तो यह तो हमने किये question अब fifth question है तो यह जो fifth part है fifth question है इसमे 3 minus 2x मैं यहाँ पे करता हूँ इसे fifth question 3 minus 2x 3 plus 2x तो again सेम चीज़े है यह पहले minus में है फिर plus में है तो वही apply होगा a square minus b square यह होगा 9 minus 4x square ओके यह answer आगे है आप यहाँ पे लिख सकते हैं कौन से identity इस्तेमाल किया आपने x square minus y square is x plus y into x minus y ओके वेल अब हम आते हैं question number 2 पे question number 2 का first part है सीधिक गुणा किये बेना निमने लिखे गुणन फ़लो के मान ग्यान कीजिए तो हमारे पास है जो फरस्ट पार्ट है 103 गुणा 107 तो देखो इसको गुणा करना है तो यह हो जाता है 100 प्लस 3 means जो इसका नियरेस्ट एक round figure में नंबर होता है उसके हिसाब से लिखते हैं और यह हो जाएगा 100 प्लस 7 अब यहाँ पे जो identity इस्तिमाल होगी वो होगी x प्लस a into x प्लस b यानी x square plus a plus b into x plus ab यानी यहाँ पे कौन से identity इस्तिमाल होई है x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus bx plus ab तो यह आपको लिखना पड़ता है जो identity आप इस्तिमाल करें फिर यह हो जाएगा इसका square होता है यह 10,000 plus 3 plus 7 is 10 into यह हो जाएगा 1000, 100 and 21 और यह आजाएगा तो 10,000, 11,000, 11,000, 21 ठीक है तो यह हो गया second question I mean second part इसका 95 into 96 तो यह होगा देखो 100 minus 5 into 100 minus 4 अब समझगे ना कैसे हुआ है यह तो 100 minus 5 यह 96 यह 95 और 100 minus 4 is 96 अब यहाँ पर देखो same identity इस्तिमाल करेंगे तो यह हो 100 square plus a plus b into x तो x की जगा पर 100 है plus a b ठीक है तो हमने यह ही identity इस्तिमाल किया और वो हमें यहाँ पर लिखना भी यह पूरा same identity तो यह हो जाएगा इसका square करेंगे यह minus 5 minus 4 होता है minus 9 तो यह minus 900 आ गया पांचो को 20 तो यह हो जाएगा पहले इनको plus करो और फिर इसमें 900 minus करो तो यह हो जाएगा 2,0,1,9 यह answer आ गया है ओके अब जो इसका third part है 104 into 96 तो देखो इसको फिर वही करते हैं 100 plus 4 into 100 minus 4 देखो यहाँ पर cross का sign लगा और न लगा बात एक है bracket के बीच में sign नहीं होता है तो multiply ही होता है ठीक है अब आप यहाँ पर देखो दो same चीज़े plus में और same चीज़े minus में तो यह a square minus b square होता है तो 100 square minus 4 square तो यह हो गया minus 16 ठीक है तो यह आ जाएगा 9984 and this is the answer और यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा कौन से identity इस्तिमाल की है x plus y into x minus y होता है x square minus y square ठीक है अब बढ़ते हैं question number 3 की ओर question number 3 अब इसमें हमें factors निकाल ले है तो यह है हमारे पास 9 x square plus 6 x y plus y square तो देखो यहाँ पे पहले बात तो यह है कि अगर आपको मैंने आपको बताया था पहले कि अगर यह आपको पूर्ण वर्ग दिखे और यह भी पूर्ण वर्ग दिखे तो यह समझ जाना कि इसमें a square plus 2ab plus b square की ही form हो सकती है अब देखो यह है किसका 3x का square आप जानते हैं अब इसे छोड़ दो, see the last room में पहुंच जाओ यह y का square है और बीच में क्या लिखो देखो यह a square 2ab b square यानि यह a square है यह b square है बीच में लिखना है 2ab 2 into a into b या फिर आप a b के इसाफ से करो या a x y के इसाफ से करो बात एगी ठीक है तो यहाँ पे यह हो गया है अब देखो अगर आप बोणा करोगे तो यह सेम चीज मिलेगी तो यह बिल्कुल एक identity बन रही है x square plus 2xy plus y square की तो यहाँ पे यह हो जाएगा x plus y का square और यह होता है I mean अब यह दोबारा पर अगलग लिख सकते हैं क्योंकि आपको गुणनखंड करना है ठीक है यह है तो इसको यह square है तो यह दोबार लिख सकते हैं अब यहाँ पे आपने identity इस्तेमाल की है कौन सी? x plus y square is equal to x square plus 2xy plus y square तो हमें लिखना होता है जो भी identity है में समाल करते हैं second 4y square minus 4y plus 1 अगें यह भी पूर्ण वर्ग है perfect square है यह भी पूर्ण वर्ग है perfect square तो इसका मतलब यहाँ पे भी वही form है x square minus 2xy plus y square यानि यह देखो यह ऐसा हुआ अब इसे छोड़ दो फिलाल सिद्य लास्ट में जाओ यह 1 का square है और बीच में देखो यह x square यह y square बीच में 2xy 2xy और आप multiply करके देखो कि तो same आएगा हमें cross check कर लेना चाहिए ठीक है ना बस यह 2y minus 1 का whole square है आप चाहो तो इसको दो बार लिख सकते हो 2y minus 1 into 2y minus 1 और यहाँ पे x minus y square is equal to x square minus 2xy plus y square की identity इस्तिमाल हुई है समझ गए अब हमारे पास तीसरा question है इसका तो थर्ड पार्ड है I mean इसका ठीक है तो थर्ड पार्ड क्या है x square minus y square upon 100 देखो यह साब दिख रहा है कि a square minus b square की form बन रही है तो यह होगा x square minus y upon 10 का whole square ठीक है तो यह क्या करेंगे हम एक बार plus करेंगे और एक बार minus करेंगे और कौन से identity हम ने लगा है कौन से identity लगी है यहाँ पर लगा है x square minus y square is equal to x plus y x minus y यानि जब a square minus y square की form हो जब दो आपस में square में minus हो तो एक बार ही वो plus हो जाते हैं एक बार minus हो जाते हैं इस तरह से ठीक है अब भड़ते हैं question number 4 की ओर question number 4 है उपियुक्त सेल्व समिकाओं का प्रियोग करके निवन लिखित में से प्रतेक का प्रसार कीजी यानि हमें expand करना है इन्हें तो देखो first part question number 4 का first part है x plus 2y plus 4z इसका square तो देखो यह कैसे करेंगे यहाँ पे x plus y plus z के whole square का formula है और वो क्या होता है देखो मैं यहाँ पे पहले formula ही लिख देता हूं बलकि x plus y plus z का square होता है x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx 2zx ठीक है तो यह होगा x square plus y square तो देखो यह bracket में आएगा ठीक है ध्यान रखना z square तो यह भी bracket में आएगा क्योंकि दोनों चीजें है दोनों का square हो रहा है प्लस 2xy 2 into x into यह into का सायन है multiply का 2 into iz 2 into zx तो यहां तक सबस्पश समझ आ गया है बस तो जब हम यह लिखते हैं इसके बाद हमने कौन से identity समाल किया वह भी लिखना होता है तो वह हम लिख चुके हैं तो बस अब हो गया यह हो जाएगा x square प्लस दो दोने 4x 4y square प्लस 4 fours 16z square दो दोने 4xy दो दोने 4, 4 चको 16 yz प्लस 4 दोने 8 zx ठीक है समझ आ गया है तो अब second part करते हैं हमारे पात जो second part है उसमें 2x-y प्लस z इसका square है तो देखो कैसे सेम फॉर्मला इस्तमाल करेंगे तो यहाँ पे x square प्लस y और y है माइनस का तो यह माइनस y आएगा ध्यान रखना z square अब यह अकेला है तो इसमें bracket लगाने की ज़रूरत है नहीं 2ab माइनस वाला bracket में आएगा प्लस 2bc प्लस 2ca ठीक है आप समझ के होंगे तो यह होता है अब अगें यहाँ पर लिखना है कौन से identity इस्तिमाल की है तो मैं बार बार नहीं लिखूंगा ठीक है तो यहाँ लिख देने यहाँ पर जो भी identity इस्तिमाल हुई है इसका square होता है 4x square plus y square plus z square टूड़ जा 4 तो देखो plus minus का minus हो जाएगा दो दूने 4xy यह plus minus का minus 2yz दो दूने 4zx यह इसका answer आ गिया है ठीक है अब हमारे पास है third तो third करते हैं तो यह है minus 2x plus 3y plus 2z इसका square तो यह होगा x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx आप चाहो तो यहां पर dot भी लगा सकते हो ठीक है ना कोई जरूत है यह bracket लगाने की लेकिन minus में bracket लगाना ज़रूरी होता है तो यह हो जाएगा minus का square करेंगे तो plus आएगा और 2 दूने 4 4x square 3 दिया 9y square plus 2 दूने 4z square 2 दूने 4 दिया 12 xy और minus आएगा plus minus का minus plus 3 दूने 6 दूने 12 yz और यह plus minus का minus हो जाएगा 2 दूने 4 दूने 8 zx और यह answer आगिया है ठीक है अब हमारे पास है question इसका fourth part 3 minus 7b minus c square तो यह हो जाएगा again same formula और ध्यान रखना जब भी आप यह expand करते हैं formula लिखना चाहिए तो मैंने एक बार यहाँ पर लिख दिया है तो इसलिए मैं 12 बार नहीं लिख रहा हूँ लेकिन आपको लिखना है ठीक है question की नीचे जब यह आप यह expand करें तो आपको यह लिखना है ठीक है तो यह हो जाएगा x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2z x ठीक है सब समझ आ गया यहां तक अब अगें यहां पर आपको लिखना है कौन से identity इस्तिमाल किये ठीक है ना लेकिन मैं वह नहीं लिख रहा हूं पर आपको लिखना है 9a square 7, 59 b square plus c square square वाले आपको हमेशा positive में ही मिलेंगे क्योंकि minus का square हमेशा positive होता है अब यहां देखो plus minus का minus हो जाएगा और यह हो जाएगा तीन दूने 6 6 सते 42 a, b minus minus का plus साब दूने 14 b, c plus minus का minus 3, 6, c, a और यह answer आ गया है ठीक है well अब हमारे पास है fifth part इसका minus 2x plus 5y minus 3z square तो यह हो जाएगा again same formula इस्तमाल करेंगे x plus y plus z का whole square का x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2 zx तो यह हो जाएगा 4x square plus 25y square plus 9z square minus 2 दूने 4 पंचे 20 xy plus minus का minus 5 दूने दस्तियां 30 yz minus minus का plus हुआ 3 दूने 6 दूने 12 z x यह आंसर आगिया है ठीक है ठीक है तो आई होप आपको सब समझ आ रहा होगा और अब लास्ट है 6th पार्ट इसका a upon 4 minus b upon 2 plus 1 square तो यह होगा again we will apply the same formula तो यहाँ पे हमें x plus y plus z का वही जो हमारा formula है x plus y plus z square का इस्तिमाल करना है x square plus y square plus z square ठीक है plus 2 x y plus 2 y z plus 2 z x हो गया अब इसका a square होगा a square upon 16 यह plus हो जाएगा b square upon 4 plus 1 यह 2 से 2 cancel हो गया प्लस माइनस का माइनस तो माइनस a b upon 4 यह प्लस माइनस का माइनस यह 2 से 2 cancel हुआ b और यह 2 से 2 दुने 4 प्लस a upon 2 और यह आंसर आ गया है ओके तो इसके सारे पार्ट हो जुके हैं अब हम बढ़ते हैं question number 5 की ओर now we have question number 5 और हमें इसमें गुणनखंड करना है तो जो पहला पार्ट है इसका यह है 4x² प्लस 9y² प्लस 16z² प्लस 12xy माइनस 24 yz माइनस 16zx अब यहां पर आप देखके हैं आपको पता चल रहा होगा कि यह x प्लस y प्लस z का जो whole square होता है x² प्लस y² प्लस z² प्लस 2xy प्लस 2yz प्लस 2zx ठीक है ना यह formula पचासों बार पढ़ चुके हो तो अभी दग आपको पता हो जाना चाहिए तो अब यह आप जानते हैं कि इसमें यह formula लग रही है तो इसमें वही formula इस्तेमाल होगा x प्लस y प्लस z के whole square का ठीक है ना तो हम इसको उसी में break करेंगे तो देखो कैसे करना है अब मैं आपको यहाँ पे एक trick बताऊंगा और उस trick से आप बड़े आराम से इसे कर लेंगे पहली बात तो आपको यह देखनी है कि minus किस किस में लगावा है तो देखो एक minus इसमें है और इसमें है ठीक है देख लिया अब इनमें common क्या है दोनों में x है दोनों में y है दोनों में z है क्या है तो आप कहोगी सर दोनों में z है very nice तो इसका मतलब minus वाला z है इस तरह से पता करते हैं कि minus किस में है ठीक है ना तो तीनों में से किसी एक में minus होगा अब किस तरह से देखते हैं मैं दुबारा रिपीट कर रहा हूँ हमें देखना है माइनस किस किस में तो इन दोनों में माइनस है ठीक है अब ये देखो कि दोनों में common क्या है तो दोनों में आप देख सकते हैं Z दोनों में है तो यानि Z बाला प्लस जड़ेडिटी स्कॉायर यह माइनस आएगा ध्यान रखना ठीक है अब इसके क्या होता है आपको पता है जो आइडिटी होती है x square plus y square plus z square plus 2xy ठीक है? मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्योंकि exam में भी आपको लिखनी पड़े हैं x plus y plus z x square is equal to x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2 zx ठीक है न? तो यहाँ पर 2xy चाहिए यानि x यह है y यह है z यह है तो 2xy 2xy y 2yz and फिर 2 zx ठीक है न? देखो हमने यह लिखा और formula की हिसाब से लिख दे हमें यह देखने की भी जरूत ने बड़े की कैसे break करना है अब यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप गुणा करोगे 2-2-4-3-12 तो यहीं मिलेगा देखो 3-2-6-24 यहीं मिला 4-2-8-2-16 यहीं मिला ठीक है न? अब यहाँ पर देखो यह पूरी यहीं शेप बन रही है तो क्या आएगा? X प्लस Y प्लस Z स्क्वाइर यानि X प्लस Y प्लस Z तो यह तो माइनस है तो इस तरह से आएगा स्क्वाइर यह आंसर आगिया है क्योंकि गुड़न खंड करना है तो इसको दो अलगले हिस्सों में लिख दो Is it clear? यह समझ आ गिया आपको अब यहाँ पे करते हैं इसका second part Second part और भी interesting है देखो इस question का second part में square root है तो उससे आपको घबराना नहीं है देखो 2x square plus y square plus 8z square minus 2 root 2 xy plus 4 root 2 yz minus 8xz यह है question तो इसको solve करना है अगेन formula सेम इस्तिमाल होगा तो x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx वही तो मैंने क्या बताया था सबसे पहले देखो minus किसमें इसमें और इसमें है common क्या है दोनों में दोनों में x है common in the sense x दोनों में है या y है या z है आप देखेंगे दोनों में x है तो minus वारा तो x ही हमें पता चलिया है तो हमें क्या करना है यह लगेगा minus अब बताओ यह किसका square है तो यह root 2 का square है तो यह ऐसा आ जाएगा यह तो y है अकेला तो यह तो वैसे आएगा अरब यह देखो 8 किसका square होता है 8 होता है 2 root 2 का square यह आपको धियान रखना है अगर आप इसको square करेंगे तो 2 का 4 हो जाएगा और root 2 का 2 रहेगा तो 4 दूने 8 यह मिल जाएगा तो धियान रखना 2 root 2 का square 8 होता है अब इसके बाद का जो लिखने का है वो बड़ा इंट्रेस्टिंग है x square प्लस y square प्लस z square माइनस 2xy x y sorry plus 2xy plus 2yz plus 2zx और x की जग़े पी क्या है हमारे पास यह ठीक है minus root 2 x और अब अगें x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx होता है x plus y plus z का whole square यानि x plus y plus z का whole square पता है ना आपको formula और यह आपको formula यहाँ पे लिखना भी है कि x plus y plus z का whole square होता है वो क्या होता है ओके और अब हमारे पास है question number 6 question number 6 है निम ने लिखे घनो को प्रसारित रूप में लिखे यानि हमें इनको expand करना है तो जो पहला पार्ट है 2x plus 1 का cube तो इसे हमने expand करना है तो देखो formula क्या होता है x plus y का whole cube is equal to x cube plus y cube plus 3xy into x plus y just keep this formula in mind यह बार बार इस्तमाल होगा और जब यहां minus होता है तो फिर यह भी minus यह भी minus और यह भी minus ठीक है ना यह formula याद रखना तो देखो इस formula की help से यहां पर देखो करते हैं expand तो यह 2x का cube हो गया नहीं लिखा बलकि आपको exam में भी लिखना है यह question में book में लिखना है यह notebook में अब इसको simplify करो तो इसका cube होता है दो दोने चार दोने 8 प्लस 1 का cube 1 तीन दोने 6x और यह 2x प्लस 1 यहां तक सब सही है ठीक है तो अब यह finally हो गया 8x cube प्लस 1 प्लस 6 दोने 12 x square प्लस 6x ठीक है ना अब यहां पर 8x cube यह आप पहले लेकर आ सकते हो क्योंकि एक तरीके से लिखना अच्छा लगता है पहले cube फिर square फिर यह लिखो और last me यह one आ जाएगा यह answer है perfect correct अब हमारे पास है second तो इसमें 2a minus 3b का cube देखो x minus y cube होता है x cube minus y cube minus 3xy into x minus y तो बिल्कुल यही अपलाई करेंगे यहां पर x cube minus y cube ध्यान रखना आप minus यहां पर ले रहे हैं तो आप यह मत करना कि minus यहां पर भी लिखो और यहां पर bracket के अंदर भी minus लिखो नहीं यह minus को हम deal कर चुके हैं ठीक है तो यह है minus 3xy तो x x minus y तो यह हो जाएगा 2 दूने 4 दूने 8 और फिर हमें यहां लिखना भी होता है ठीक है चुकि यह ताकि पता चले हैं हमने यह formula इस्तिमाल किया है तो यह 8a cube minus 3 तीया 9 तीया 27 b cube minus 3 दूने 6 दूने 3 दूने 6 तीया 18 a b 2a minus 3b तो यह हो जाएगा 8a cube minus 27b cube minus 18 दूने 36a square b minus minus का plus 18 दूने 54 अब देखो यह b का इससे होगा तो b square आजाएगा a b square ध्यान देखना इसका जब इससे गुणा होगा तो a square आया और इसका इससे गुणा होगा तो यह b square हो जाएगा और यह answer है correct समझ आ गया well now we have third part तो again a plus b के whole cube का formula है तो a cube plus b cube plus 3ab a plus b ठीक है ना तो यह हो जाएगा अब देखो यहाँ पर formula लिखना है आपने अगर आप exam में कर रहे हो तो कौन सा formula apply करते हैं लिखना है खेर मैं बार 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 नहीं लिख रहा हूं तो मैं सिधर solve करता हूं 27 upon 8 x cube ठीक ना 3 की power 3 27 upon 8 यह 1 का cube 1 होता है 3 तिया 9 बटे 2 x और यहां पे 3 बटे 2 x plus 1 यहां तक समझ आ गया तो यह हो गया 27 upon 8 x cube plus 1 39 27 बटे 4 x square और फिर इसका इससे गुणा होगा तो 9 बटे 2 x आ जाएगा आप चाहिए तो यहां पर छोड़ सकते हैं लेकिन best है कि आप इसको एक order में लिखो यानि पहरे x cube फिर x square फिर x और फिर 1 और यह answer आ गया है clear उप्यूक्त सर्व समिकाएं प्रियोग करके निमल लिखेत का मान गयात कीजिए तो हमारे पास है 99 cube हमने इसका मान गयात करना है तो देखो इसके सबसे नजदिक में perfect number है 100 जिसका cube हम आसानी से निकाल सकते हैं तो देखो अब यह a-b का whole cube हो गया है अब हमने एक सर्व समिका इस्तमाल करनी है एक identity यूज़ करनी है जिससे की यह आ जाए तो कैसे करेंगे देखो यहाँ पे a-b का whole cube होता है a cube minus b cube minus 3ab into a-b तो यहाँ पे रिखो जो identity इस्तमाल हुई है वो लिखना होता है sorry फिर मैं a-b में आ रहा हूँ एकस वाई में आप लिख सकते हैं ठीक है तो a cube minus b cube minus 3ab into a-b यह आप xy में लिख सकते हो x minus y cube is x cube minus y cube minus 3xy x minus y तो यहाँ पे यह है cube तो दो 0 है तो यह 6 0 हो जाएंगे cube करगे तीन दोने 6 1 का cube 1 होता है minus 300 और यहाँ पे 100 minus 1 आप चाहते हैं 99 लिख सकते थे लेकिन हम कुछ और करेंगे देखो 300 का इसमें गुणा करो फिर 300 का इसमें गुणा करो यह हो गया है अब यह और यह plus के हैं तो वो आएंगे एक साथ और यह दोनों minus के हैं यह आएंगे एक साथ अब इसमें से इससे minus करना है तो कैसे करेंगे देखो 299 फिर यह 0 और फिर 100 में से 3-1 97 और यह answer आगिया है ओकी तो बस minus है आपको minus करना भी आना चाहिए ठीक से और यह हमारा answer आगिया है फिरस्ट पार्ट है अब हम बढ़ते हैं second part की और तो जो हमारा second part है उसमें 102 का क्यूब करना है 100 प्लस 2 का क्यूब तो यह हो जाएगा देखो a3 I mean x3 plus y3 plus 3xy into x plus y ठीक है ना तो यहाँ पर identity आपको लिखनी है x plus y का whole cube होता है x3 plus y cube plus 3xy x plus y तो यही आपने यहाँ पर अपलाई किया है तो दो zero है cube करके six zeros हो जाएंगे यह eight हो जाएगा तीम दोने च्छा है six hundred hundred plus two तो यह हो जाएगा देखो पांच है six hundred का इसमें गुणा करो तो क्या आएगा यह आ जाएगा और इसमें गुणा करो जाएगा अब इसे प्लस करना है तो कैसे करेंगे देखो यह eight यह eight आया पर यह दूसरा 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 यह zero तीसरा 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 यह two fourth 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 यह आया one पर फिफ्ट six यह six पिर करना है इससे यह आ जाएगा answer ठीक है तो आएगो आपको समझ आ गया होगा अगर आप ऐसे हैं तो जैसे हम ऐसे लिखते हैं ऐसे करके उपर नीचे तब यह आप इने प्लस कर सकते हैं तो I hope आपको समझ आ गया होगा अब इसमें हमारे पास है third part तो इसका third part है 998 का cube 998 cube is 1000-2 का cube ठीक है तो यहां पर again a-b को whole cube का formula लगेगा a cube माइनस b cube आप सोच रहे होगा कि सर बार बार a-b क्यों बोल रहे हैं बुक में तो xy है इससे फरक नहीं पड़ता है जस्ट मैंने a-b में रटावाए तो मेरे मैंड में बार बार a-b आता है ठीक है ना तो आप लिख सकते हैं x cube माइनस y cube माइनस 3xy x-y ठीक है तो देखो इसका cube करेंगे यह 3-0 है तो cube करेंगे तो 9-0 हो जाएंगे 3-9 एक, दो, तीन दो का cube होता है 8 तीन दोने 6000 यह हो गया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नो इसका इसमें गुणा करेंगे 6, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, चै, दोने 12 यह हो गया है प्लस वाले का, वेक, वेट, सॉरी, यहां पर माइनस आना चाहिए था यह माइनस ठीक है न, माइनस माइनस तो देखो, प्लस वाले हमारे पास यह दोनों है और माइनस वाले यह दोनों है तो यह हो जाएगा वन, डू, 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 बारह हजार एक, दो, तीन, चार, पांच, यह आगया अभी ने माइनस करना है तो देखो कैसे करेंगे यह है 2000, यह है तो इसको माइनस करेंगी तो यह आएगा इतना फिर हमारे पास है यह वन आया फिर 60 है 0, 4, 9, 9 यह अंसर आगया है बस सिंबल कैलकुलेशन है और I hope आपको समझ आ गया होगा थोड़ा सा बीच में यह फॉर्मल हो गया था बट I hope you don't mind this and इस तरह से question को ऐसे करते हैं ठीक है ना Well now we have question no.8 अब हमारे पास है question no.8 नेमने लिखित में से प्रते का गोड़न खंड कीजिए तो जो पहला पार्ट है वो है 8A3 plus B3 plus 12A2B plus 6AB2 तो यह जो फॉर्म बन रही है यह actual में A3 plus B3 plus 3AB into A plus B की फॉर्म है जो की A plus B का whole cube होता है तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको सब समाज आ जाएगा देखो यहाँ पे यह है देखो यह 2A का whole cube है यह B का cube है अब इसके बाद क्या लिखें यह देखो हमारे पास जो formula होता है वो है x plus y cube is equal to x cube plus y cube plus 3xy into x plus y तो हमने क्या करना है इसे इस form में लिखना है तो देखो बड़ा easy है आपको बिल्कुल आपको बस इतना पता होना चाहिए यानि x cube plus y cube plus 3xy into x plus y ठीक है यह समझ आ गया और यह हो जाता है a plus b का x plus y का whole cube और यह answer आ गया और इसको आप चाहो तो तीन बाद लिख सकते हो क्योंकि हमें गुणन खंड करना है so 2a plus b 2a plus b and 2a plus b यह answer आ गया है इसमें कोई समझने में problem ओके अब करते हैं इसका second part second part में है 8a cube minus b cube minus 12a square b plus 6ab square तो इसको हम करेंगे solve तो यह बिलकुल इसकी negative form है यानि यहां पर plus ही इसमें minus हो जाएगा minus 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 बड़ा easy formula याद करना तो यह किसका cube है this is 2a whole cube minus b cube minus 3 ठीक है यानि x cube minus y cube minus 3xy x minus y ठीक है न और और इसके बाद आप लिख सकते हैं क्या x minus y का whole cube कहने का मतलब यह है कि यहां पर कौन सी property लगी है x minus y का whole cube होता है x cube minus y cube minus 3xy x minus y ठीक है तो यहां पर इसका cube हमें इस तरह से लिखना है इसे हमें इस form में लिखना है इसे इस form में लिखना है लेकिन आगे के लिए आपको बिल्कुल परिशान होने की जरूत नहीं है बस आपको अगर फॉर्मुला पता है तो आपको क्या लिखना है x q minus y q minus 3 x y इनका multiply कर देंगे और bracket में x minus y बहुत simple है और अब इसको आप चाहतो तीन बाद लिख सकते हो और यह answer आगे है ठीक है यह इसको गुड़नखंड हो गए है और राइट अब हमारे पास है इसका third part 27 minus 125a cube minus 135a plus 225a square यह question है अब आप देखे हैं आपको पता चलिया होगा कि यह 3 है यह 5a है तो answer 3 minus 5a का whole cube आजाएगा एक second में ही आप इस answer निकाल सकते हैं खेर यह है 3 cube minus 5a cube अब यहाँ पर क्या लिखना है यह दिहां से देखो x cube minus y cube minus 3xy यानि 3 into 3 into 5a x minus y हो गया समझ आगया ओके और अब यह होता है 3 minus 5a का cube और अब चाहो तो इसको तीन बार लिख सकते हो ठीके ना 3 minus 5a 3 minus 5a 3 minus 5a यह answer आगया है और अब हमारे पास है लास्ट पार्ट नहीं फोर्थ पार्ट है इसमें total 5 पार्ट है 64a cube minus 27b cube minus 144a square b plus 108ab square ठीक है ना तो यह आप जानते हैं यह 4a का whole cube है यह 3b का whole cube है अब देखो आगे x cube minus y cube minus 3xy यान 3 into this into this into x minus y तो x यानि this minus this समझ गया आप और ध्यान रखना यहाँ पर जब आप इसको इकठा करके लिखेंगे यानि यह 4a minus 3b का cube तो आपको लिखना चाहिए यह वाला formula यहाँ पर लिखना चाहिए ठीक है और अब आप इसको तीन बार लिख सकते हैं 4a minus 3b into 4a minus 3b into 4a minus 3b और राइट वैल अब हमारे पास है इसका फिफ्थ पार्ट 27p cube अजा मैं इस question को थोड़े घुमा के लिख रहा हूँ अगर मानलो आपके बास question ऐसे आजाए अगर आपके बास question इस तरह से आजाए कि इसके गुड़न खंड निकालो इसके factors करो तो फिर आप कैसे करोगे तो यहाँ पे आपका काम यह होगा कि पहले तो आप इसको एक सही से form में लेके आओ ठीक है न यानि आप यह जानते कि यह perfect cube है और यह perfect cube है तो यह एक साथ आएगा उसके बाद यह यहाँ पर आएगा और यह यहाँ पर आजाएगा आप समझ गए वैसे आपके पास question यही है बड़ अगर आपके पास question इस तरह से आता है जो कि बहुत बार पुझा जाता है तो आपको इसको पहले इस form में लिखना है और फिर आगे वही जो हम अभी तक करते आ रहे हैं regular वही करेंगे यह है 3p का cube minus 1 upon 6 का whole cube minus अब आगी क्या करना है x cube minus y cube minus 3xy x minus 3xy यह हुआ bracket लगाने की यहां पर ज़रूर नहीं है बड़ चलू कोई बात नहीं लगा दिया मैंने x minus y और यह हो जाएगा x minus y का whole cube यह answer आगे आप चाहुत इसके तीन बार लिख सकते हो 3p minus 1 upon 6 3p minus 1 upon 6 and 3p minus 1 upon 6 correct ओके तो इसी के साथ question number 8 पूरा होता है अब हम बढ़ते हैं question number 9 की ओर इस question में है सत्या भी कीजिए और पहला है x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus x y plus y square और यहां पर देखो x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus x y plus y square और यह formula होता है और बहुत अच्छा होगा कि अगर आप यह formula रट दो second part में क्या है कि यह minus है यह minus है और यह plus हो जाता है उसमें अगर यहां पर minus होगा तो यह minus और यह plus हो जाएगा सत्यापित कैसे करना है simply आप इसको यहां पर इसका अंदर multiply कर तो आप कहां सरा जाएगा और इसको सत्यापित करने के दो तरीके हैं चलो मैं आपको दोनों तरीके करवाऊंगा पहला तो यह है कि यहां पर आप लो right hand side तो right hand side क्या है x plus y x square minus x y plus y square ठीक है ना अच्छा अब यहां पर इसका गुणा पहले पूरे से करो यानि यह हो जाएगा x cube फिर इसका इससे करेंगे x square y फिर इसका इससे करेंगे plus x y square फिर इसका इससे करो plus y x square फिर इसका इससे minus x y square और फिर इसका इससे plus y cube अब आप notice करेंगे यह x square y और यह x square y कड़िया x y square x y square कड़िया और यहां पर क्या बचा x cube plus y cube और यह आगे हमारा left hand side तो यह hence proved हो गया या फिर hence verified ठीक है ना चलो मैं आपके knowledge के लिए इसका एक दूसरा तरीका बता देता हूँ देखो बच्चों आपने x plus y को whole cube का formula पढ़ा है ना x cube plus y cube plus 3xy x plus y यह पढ़ा है आपने अगर आपको यह निकालना हो तो आप क्या करोगे इस सब को उठा कि यहां लेके जाओगे यानि x cube plus y cube हो जाएगा x plus y cube minus 3xy x plus y अब इसमें हम कॉमल लेंगे x plus y तो अंदर क्या बचेगा देखो यहां 3x plus y हैं एक बाहर ले गया तो अंदर बचेगा x plus y का square यह तो बाहर आ गया अंदर क्यों बचेगा 3xy ठीक है तो यह हो गया x plus y अब इसको खोड़ो तो आप जानते है x plus y का square क्या होता है x square plus 2xy plus y square अब यह यहां पर आ जाएगा minus 3xy तो यह है x plus y x square इसमें से इससे माइनस करेंगी तो माइनस xy हो जाएगा और यह plus y square यह आ जाएगा ठीक ना क्योंकि 2xy में से 3xy माइनस हो तो माइनस xy यानि 2 में से 3 माइनस होता है माइनस 1 आता है और यह आज़रीज आ गया और यह आपका अंसर आगया ठीक है ना यानि x cube plus y cube is equal to यह proof हो गया है तो आपके दोने तरीके हैं अफकोर्स यह आपको बहुत easy लग रहा होगा लेकिन आप किसी से भी कर सकते हैं ठीक है तो मैंने आपको knowledge इंप्रूफ करने के लिए दिया है यह यहाँ पर किया है अब इसका second part करते हैं तो I am sure अब आप second part इसका आराम से कर सकते हैं it's not difficult ओके तो इसका है second part वही x cube minus y cube is equal to x minus y x square plus x y plus y square यह identity है ठीक है आप इसको रट लेना जैसे मैंने कहा था पीछले वाला बहुत जरूरी है बहुत important है ही है ओके तो अगेन वही करना है हमें right hand side लो x minus y x square plus x y plus y square अब इसका गोना करो इसका इससे किया x cube फिर इसका इससे x square y फिर इसका इससे करेंगे x y square फिर इसका इससे करेंगे y square फिर इसका इससे minus x y square I hope आपको यह सब आता होगा multiply करना तो x square y plus का है x square y minus का है x y square plus का x y square minus का और finally क्या बज़ गया x cube minus y cube तो यह आ गया हमारा left hand side ok verify हो गया है और जब दूसरा तरीका इससे भी आप कर सकते हैं वो आप kut try कर लेना अब बढ़ते हैं question number 10 की और question number 10 है निम निलिखी तमेंसे प्रते के गुड़न खंड कीजिए और जो हमने question number 9 में जो identity इस्तिमाल की है उसे का इस्तिमाल करके हमें करना है तो पहला है 27 y cube plus 125 z cube इसका गुड़न खंड करना है तो देखो यह कैसे होगा यह होता है यहाँ पर लिखते है 3y का whole cube और यह 5z का whole cube ठीक है a cube plus b cube होता है a plus b I mean x cube plus y cube होता है x plus y x square तो देखो कैसे करेंगे minus xy plus y square ठीक है ना और जो आपने identity इस्तेमाल की वो हमें यहाँ पर लिखना चाहिए तो क्या इस्तेमाल किया x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus x y plus y square ठीक है ना तो बिल्गल आप देख सकते हैं यही identity आप इस्तेमाल की है तो यह अगले step में इसका answer आ जाएगा यह है 3y plus 5z यह हो जाएगा 3 तिया 9 9y square 5 तिया 15 yz plus 25 z square यह answer आ गिया है is it clear अब इसका second part करते हैं 64 m cube minus 343 n cube इसके गुणनखंड करने हैं तो देखो कैसे करेंगे यहाँ पर यह जो है किसका cube है यह 4 m का cube है यह किसका cube है 7 n का cube तो a cube minus b cube की फॉर्म आ गई मतलब x cube minus y cube की फॉर्म आ गई तो यह हो गया x minus y x square minus xy plus y square और यहाँ पर जो identity लगी है वो लिखने चाहिए x cube minus y cube is equal to x square sorry x minus y x square sorry यह plus होता है ठीक है यह plus है xy plus y square यह है ठीक है और यहाँ पर आंसर आ जाएगा 4m minus 7n 4 चको 16m square plus 7 चको 28 mn plus 49n square और यह आंसर आ गिया है clear well अब बढ़ते हैं अगले question के और question number 11 में है गुड़न खंड कीजिए question number 11 I mean 27 x cube plus y cube plus z cube minus 9 x y z इसका हमें गुड़न खंड करना है तो देखो कैसे होगा यह जो form बन रही है पहले मैं formula लेक देता हूं जिससे आपको आसानी रहे तो इसका formula है x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z यह होता है x plus y plus z और फिर यह होता है यहाँ पर x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x तो इसका expansion यह होता है तो हमें वैसे ही करना है तो यह जो हो जाएगा देखो यहाँ पर 27 x cube यानि 3 x का cube plus y cube plus z cube minus 3 x है ना पहले तो इस form में बनाऊ इसे x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z तो यह तो बन गए यह वाली form अब हम यह आराम से अपलाई कर सकते हैं तो यह हो जाएगा x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x ठीक है और अगले step में इसको simplify करके लिख देंगे 3 x plus y plus z 9 x square plus y square plus z square minus 3 x y minus y z minus 3 z x करेंट क्वेशन नमर 12 सत्यापित कीजिए तो हमें सत्यापित करना है x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z is equal to 1 by 2 x plus y plus z x minus y square plus y minus z square plus z minus x square अब देखो सत्यापित करने में वही है कि right hand side लो इसको पोरा solve करो और बहुत सारा multiply के बाद यह आएगा तो करते हैं again इसके दो तरीके करने के हैं तो मैं आपको दोनों तरीके कराऊंगा चलो किवल आपकी ग्यान की विर्दी के लिए यह जरूरी है कि मैं आपको दोनों तरीके कराऊं नहीं तो काम इससे भी बन जाएगा तो right hand side low और right hand side यह है ठीक है तो इक काम करता हूँ मैं मैं इसको थोड़ा सा solve कर देता हूँ x-y x-y का whole square का formula क्या होता है x square minus 2xy plus y square यही formula यहाँ पर लगाएंगे तो y square minus 2yz plus z square और यही formula यहाँ पर लगेगा z square minus 2zx plus x square ठीक है x square x square दो बार है y square y square दो बार है z square z square भी दो बार है फिर minus 2xy minus 2yz minus 2zx ठीक है ना यह सब मैंने लिखती है यहाँ से 2 common आके कड़ जाएगा तो यह हो जाएगा x plus y plus z x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx अब यह क्या है यह वही है जो आप formula पढ़ते वे आ रहे हैं समझ गे अब इस step में आपको क्या करना है इसको expand करना है यानि x का पूरे से multiply करो y का पूरे से multiply करो z का भी पूरे से multiply करो तो करो चलो x का इससे करेंगे x cube फिर x का इससे होगा x y square x का इससे होगा x z square फिर x का इससे करेंगे x square y x का इससे होगा minus x y z फिर x का इससे करेंगे माइनस Z X square ठीक है? अब Y का करो सबसे तो ये हो जाएगा Y का इस से किया Y स्कुरायर फिर Y का Y से किया Y cube Y का Z से किया Y Z гоeken फिर Y का इस से किया माइनस XY Y square फिर Y का इस से किया माइनस Y square Z, फिर Y का इसी किया, माइनस Y Z X, अब Z का करो सबसे, दिहान रखना गल्द ही नहों हो जाए है, कहीं पर, प्लस Z का इस से करेंगे, और Z का इस से किया, तो Z Q आ गया, फिर Z का इस से करेंगे, माइनस X Y Z, फिर Z का इस से करेंगे, माइनस Y Z स्क्वायर, और Z का इस से करेंगे, तो माइनस Z स्क्वायर X, यह आ गया है, ठीजा, और अब जो है, काटने का दौर शुरू होगा, तो इस से कटा यह, X Z स्क्वायर से, X Z स्क्वायर है, यहाँ पर कहें, हाँ यह है न, इस से कटिया, X स्क्वायर वाई, X स्क्वायर वाई, X स्क्वायर वाई, X स्क्वायर वाई कटा, Z X स्क्वायर, इस से कटा, y z square से ये कड़ गया y square z से ये कड़ गया बस और अब ये हो जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus x y z ये भी x y z है अगर आप बलड के रिख दो और ये भी x y z है तो ये हो जाएगा 3 x y z और ये हो गया verify ठीक है ना verified ओके समझ आगे आपको इसका विससे एक और तरीका है बट वो तरीका आप रहने ही दो बेटर है कि आप बस इससी तरीके से करो ऐसा ही इसको expand करो ठीक है ना चलिए अब अगला question करते हैं अगला question है यदि x प्लस y प्लस z 0 है तो यह ली ऐसा है तो हमें बताना है x क्यूब प्लस y क्यूब प्लस z क्यूब माइनस 3 x y z नहीं हमें बताने कि यह इसके बराबर होता है यह question है तो देखो हम जानते हैं formula x क्यूब प्लस y क्यूब प्लस z क्यूब माइनस 3 x y z क्या होता है x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x अब यहाँ पे x plus y plus z तो 0 है यानि इसको तो रख देख 0 तो right and set पूरी 0 हो जाएगी multiply करके तो यानि क्या मिलेगा x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z हो जाएगा 0 और अब हमें मिलेगा finally x cube plus y cube plus z cube बराबर यह उसरब जाएगा 3 x y z और यह आनिसर आगिया है ठीक ना? Hence proved question number 15 नीचे दिये गए आयतों जिन में उनके शेत्रिफल दिये गए हैं प्रतेई के लंबाई और चोड़ाई के लिए संभव व्यंजब ज्यान कीजिए तो कहने का मतलब यह है question में हमारे पास यह आयत है और उसका शेत्रिफल दिया गया है इसका जो area है वो है 25a square minus 35a plus 12 यह इसका area है हमें बताने इसके लंबाई और चोड़ाई क्या है संभव लंबाई और चोड़ाई देखो संभव लंबाई और चोड़ाई का मतलब यह है कि मान लो कोई आयत है और उसका area मान लो 40 है 40 है मान लो area तो इसके लंबाई चोड़ाई क्या हो सकते है आपको पता है आयत का जो शेत्रफल होता है एरिया होता है वो क्या होता है लंबाई गुणा चोड़ाई तो अगर मैं इसके लेंग्ध करूं 20 और चोड़ाई करूं 2 तो ये लंबाई ये चोड़ाई तो एरिया तो 40 होगा अग अभी यह लबाई दो चुड़ाई तो यह भी एक smb clearly यहाँ पर श्ällतिती है अग्र में यहाँ पे इसे करो आठ और इसे करो पांच 具षार वाइए लबाई ओना syne continental अभी क्या है यह लबाई अग्रार सुड़ाई संभाई 25a square minus 35a plus 12 इसके हमें करने हैं गुणनखंड factors factors करने के लिए हम इसको करेंगे middle term splitting से यानि इसको split करके फिर करेंगे तो कैसे करते हैं सबसे परे तो इनका गुणा करते हैं इनका multiply करते हैं 25 into 12 ये multiply करके आता है 300 तो 300 की दो ऐसे हिस्से करो जिसे प्लस करके 35 आए 35 आए तो क्या होगा तो वो होगा 20 गुणा 15 तो 20 और 15 का गुणा करेंगे तो 300 आएगा और प्लस करेंगे तो 35 आएगा अगर ये नहीं पता चलेगे समझ आ रहे कि ये कैसे आए तो एक काम करो 25 के टुकडे करो 12 के टुकडे करो 20 और 15 आगया तो बाकी मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखें फैक्टर्स पर आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो सर्च मार सकते हो मिलेगा मिलेगा स्प्रेटिंग जेपी सर आपको मिल जाएगा उसको अच्छे से देखना समझना खेर यहाँ पे 25 A स्क्वाइर माइनस 20 A माइनस 15 A प्लस 12 अब इसको इसके फैक्टर क्या कॉमन है यहाँ पे 5 A कॉमन है तो अंदर बचेगा 5 A माइनस 4 यहाँ भी यहाँ 3 A कॉमन है अंदर बचेगा 5 A माइनस यहाँ 3 कॉमन है तो यहाँ आजाएगा 5a-4 5a-3 ठीक है अब इसमें एक लंबाई है और एक चोड़ाई है तो जो लंबाई है उसको लिखो 5a-3 और जो चोड़ाई है वो हो जाएगी 5a-4 आप यह सोच रहोंगे इसे लंबाई क्यों नहीं लिया क्योंकि इन दोनों में से अगर हम देखेंगे तो यह बड़ा होगा और यह छोटा होगा क्यों? क्योंकि यह माइनस में यह है और यहां माइनस में यह माइनस 3 है और यह माइनस 4 है तो माइनस 3 बड़ा होता है ना माइनस 4 से तो बड़ा लंबाई होती है तो यानि यह लंबाई है यह चोट चोट चीजे ध्यान में रखनी होती है येकिन अगर आप कुछ भी लिखोगी यह से फरक नहीं पड़ेगा अब इसका सेकिन पार्ट है तो हमारे पाद जो शेत्रफल है वो है 35y² प्लस 13y-12 इसके फिर गुणन खंड करने है फैक्टर करने है मिल्डिवम स्प्लिटिंग से तो क्या तरीका है इसका और इसका गुणना करना है मैल्डिप्लाई और उसके बाद जो आंसर आएगा यानि इसका गुणना करके आएगा 6,7,42,420 ठीक है अब इसके दो हिस्से करो जिससे माइनस करके 13 आए तो देखो यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन होगी बेस्ट है इसके टुकडे करो 35 होता है 5,7,35 12 होता है 3,12 ठीक है न तो देखो 5,15,7,28 और 28 में से 15 आगया 13 आगया कितना ब्यूटिफुली आगया देखो अगर ऐसे में नहीं होता है तो हमें ऐसे में देखना पड़ता है 5,20,7,21 फिर कुछ और तरीके से देखते लेकिन बेस्ट है शुरू में आगया तो देख 35y square plus 28y minus 15y minus 12 यहां से common आ रहा है 7y अंदर बज़ेगा 5y plus 4 यहां minus 3 common है अंदर बज़ेगा 5y plus 4 तो यहां पे 5y plus 4 यहां पे 5y plus 4 यह आ गया 7y minus 3 यह आ गया ठीक है न तो देखो कोई भी एक लंबाई ले लो इसकी length हो गई लंबाई होगी 5y प्लस 4 और चोड़ाई होगी 7y माइनस 3 यह आप यह लंबाई ले लो यह चोड़ाई ले लो इट डिजन्ट मैटर और तो आई होप आपको समझ आ गया होगा अब बढ़ते हैं अगले question की और question number 16 में हमारे पास घंब हैं जिनके आईतन दिये हैं और हमें बताना है इनकी विमाई क्या होगी यानि लंबाई चोड़ाई उंचाई क्या होगी तो देखो घंब जो होता है यह लंबाई है, यह चोड़ाई है और यह उंचाई है और जो इसका आयतम होता है लंबाई गुणा, चोड़ाई गुणा, उंचाई तो बस इसके भी फैक्टर्स करने हैं और यह बहुत सिंपल है तो हमारे पास जो आयतम है, उसे लिखते हैं, 3X स्क्वायर माइनस 12X तो देखो, इसको यहां से कॉमन लोग, यह पहला नियम होता है फैक्टर करने का, रूल नंबर वन की कॉमन लोग तो 3X कॉमन लिया, अंदर बचेगा X-4 बस आगया, यानि यह होगा 3XX-4 तो यह लंबाई होगी, यह चोड़ाई होगी, यह उंचाई होगी तो आप लिख सकते हैं, कि लंबाई 3 है, चोड़ाई X है, और वनचाई X-4, आगया समझे अब हमारे का सेगिन पार्ट इस क्वेशन का, और एक बहुत इंपॉर्डन बात मैं आपको इसमें बताऊंगा, वो यह है, कि किसी बुक में यह क्वेशन इस तरह से है, और किसी बुक में यह क्वेशन इस तरह से है, खेर, मैं दोनों ही तरह से सॉल्व करूँगा इसे, तो हमें करना क्या है, देखो यह है आइतन और किसका आइतन घनाब का तो हमें, हमें इसके तीन फैक्टर बनाने हैं, और हमें पता चलिया गए इसके लंबाई क्या है, चोड़ाई क्या है, उंचाई क्या है, ठीक है ना तो यहां पे common लेना है, पहला नियम factorization को होता है common लेना, पहला नियम भूलना मत, common है तो common ले लो, चाहे जिन्दीगी में आपके पास कोई भी factorization मिले कोई भी गोड़नखंडे मिले, पहला नियम common ले लो, तो यहां पे common आ रहा है, 2 और k, और अंदर यहां बचेगा 6y² 3y-10 अब देखो आगे यहाँ पे problem यह है कि इसके आगे गुणनखंड पॉसिबल नहीं है कैसे? यहाँ पे इसका और इसका गुणना करेंगी तो क्या आएगा? जैसे हम करते हैं middle term splitting से दुणना करके 60 आएगा 60 की दो हिस्से करो जिसको माइनस करके 3 आए ऐसा हो यह नहीं सकता है 60 यहाँ तो होगा 60 into 1 माइनस करके 3 नहीं आएगा फिर आएगा 30 into 2 अभी भी 3 नहीं आएगा फिर आएगा 20, 63 माइनस करके अभी 3 नहीं आएगा फिर है 15,60 ठीक है? फिर है 12,60 फिर है 10,60 के साथ फिर है बस हो तो गया अग उसके बाद मैं अगर करूं पांच और बारा यह दुबारा घूमकिया आ जाएगा कहीं भी यह माइनस करके 3 नहीं आ रहा है तो इसका मतलब इसके गुणनखंड होंगे ही नहीं तो यहां पर आप इतना छोड़ सकते हैं दो गुणा के गुणा 6y स्क्वाइर प्लस 3y माइनस 10 और इसकी लंबाई होगी दो इसकी चोड़ाई होगी के और इसकी उंचाई है वो है 6y स्क्वाइर प्लस 3y माइनस 10 ठीक है न यह समझ आ गया बट अगर आपके पास क्वेशन यह है तो क्या होता है देखो किसी किसी बुक में यह है ठीक है यहाँ 4 common है और k common है तो यह बचेगा 3y स्क्वाइर प्लस 2y माइनस 5 अब यहाँ पे देखो 5 और 3 का गुणा करेंगे आता है 15 15 के दो हिस्से करो जिसको माइनस करके 2 आए तो बड़ा आसान है 5 और 3 पास्तिया 15 तो यह हो जाए इसके गुणनखन संभव है 3y स्क्वाइर प्लस 5y माइनस 3y माइनस 5 तो y 3y प्लस 5 माइनस 1 3y प्लस 5 4k 3y प्लस 5 और y माइनस 1 ठीक है अब आपकी मर्जी है आपके पास तीन के चार फेक्टर हो गए हैं तो आप कोई भी दो ले लो तो एक काम करो इसको यह लंबाई ले लो यह चोड़ाई ले लो यह उंचाई ले लो तो जो लंबाई है वो है 4k जो चोड़ाई है वो है 3y प्लस 5 और जो उंचाई है y माइनस 1 ठीक है तो माइडियर इस एक्सरसाइज में मैंने आपको पूरा जो 2.5 था वो अच्छे से कराया आई होप आपको यह पसंद आया होगा और आपकी समझ में अच्छे से आया होगा और आप भी अच्छे से मे आपकी solutions आगे आते रहेंगे और अपना feedback comment box में देते रहिए share करते रहिए यही आपकी fees है कि आप इस वीडियो को like करो share करो subscribe करो ठीक है और बस thank you for watching और मिलते हैं अगले वीडियो में अगली exercise के साथ take care